हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों बात कर लेते हैं Yes Bank share price today and Yes Bank latest news and Yes Bank latest target, right. इसके बाद थोड़ा हम बात कर लेते हैं क्या स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए आपको होल्ड करना चाहिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको बहुत क्लियर मेंशन और क्लियर बातों में बात क्लियर कर देना चाहता हूँ। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक बिल्कुल अच्छा नहीं है, ठीक है। I know बहुत लोगों का इसमें पैसा फंसा हुआ है, थोड़ा एक आप बोल सकते हो कि इमोशनल टच रहता है क्योंकि आपका पैसा ऊपरी लेवल से फंसा रहता है, तो आप सोचते हैं कि मैं स्टॉक को बाय करते रहूँ, करते रहूँ, करते रहूँ। नहीं, ये बिल्कुल संभव नहीं है। आप इसमें नया पैसा इन्वेस्ट मत कीजिए, आप दूसरे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर आपको इसमें ट्रेडिंग करनी है, राइट, ट्रेडिंग मतलब क्या होता है कि आपको स्विंग ट्रेडिंग करनी है। स्विंग ट्रेडिंग मतलब आपको एक महीने दो महीने के स्टॉक को होल्ड करना है, तो आप कर सकते हो, लेकिन, लेकिन आप प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ इसमें स्विंग ट्रेड कीजिए और प्रॉपर रिसर्च के साथ इसमें आप काम कीजिए, ठीक है। अब आप दोस्तों देख सकते हो लगातार दो दिन इसमें एक अच्छी खासी कैंडलें बनी है, हरी कैंडल, एक अच्छी खासी मूव आई है, दो हरी कैंडलें, तो लोगों को लग रहा है कि स्टॉक काफ़ी ऊपर जाने वाला है। तो मैं आपको एक बात बोल देना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप ऐसा कुछ ना करें कि आपका पैसा ट्रैप हो जाए। अगर आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना है या ट्रेडिंग करनी है तो आप स्टॉप लॉस के साथ काम कीजिए। यहाँ पर विदाउट स्टॉप लॉस काम करना आपके लिए थोड़ा रिस्की हो सकता है, ठीक है। इसकी लेटेस्ट न्यूज़ दिखा दूंगा, बड़े-बड़े जो दिग्गज प्लेयर है वो साफ बना कर रहे हैं कि आप स्टॉक से दूर रहिए यस बैंक से, ठीक है। अगर वो कह रहे हैं तो कुछ ना कुछ रीज़न होगा भाई, तो आप भी बोलूँगा कि आप भी दूर रहिए। मैं आपको सिंपल एक इसमें एक तरीका बता देता हूँ, बता देता हूँ कि स्टॉक से दूर क्यों रहना है। देखिए दोस्तों, बहुत लॉजिक, आप सिंपल देखिए, आप कभी भी जो स्टॉक की मूवमेंट होती है आपको हमेशा लॉन्ग, लॉन्ग टाइम होरिजन में देखना पड़ता है। तो अगर लॉन्ग टाइम में देखोगे मंथली चार्ट में तो स्टॉक लगातार देख सकते हो दोस्तों, एक हैकेनशी कैंडल में, हैकेनशी कैंडल है बेसिकली, ये, ये रेड में रेड कैंडल बना रहा है और यहाँ पर इसने सिर्फ दो बार एक हरी कैंडल बनाई है और अभी तक, अभी तक इसने इन दो हरी कैंडलों का हाई ब्रेक नहीं कर पाया। मतलब जो लास्ट दिसंबर का हाई था वो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है और जो जनवरी में हाई बना है वो अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। तो जब तक एक बड़े टाइम फ्रेम में कंफर्मेशन नहीं आता है, शॉर्ट टाइम में कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। स्टॉक का बिल्कुल सेम का सेम रहने वाला है, ठीक है। तो आप देखिए कि अगर लॉन्ग टाइम में अगर स्टॉक मतलब लॉन्ग टाइम में अच्छा हो जाता है, आपको एक ब्रेकआउट मिल जाता है प्राइस के ऊपर, तो आप उसको बाय करके चल सकते हो लॉन्ग रन के लिए। लेकिन अगर भाई जब लॉन्ग रन में ही कहानी बहुत इसकी बिगड़ी हुई है चार्ट में, तो सही शॉर्ट टाइम में तो भैया तो जो आएगी मूव्स ना वो सेल की होगी, ठीक है। अब वीकली चार्ट भी आप देख लीजिए, वीकली चार्ट में आपको क्या दिख रहा है, आपको क्लियर मेंशन दिख रहा है कि देखिए ये स्टॉक ये सात मूविंग एवरेज मैंने लगा रखा है, तो सात मूविंग एवरेज के आसपास यहाँ एक, एक बाय था वीकली में, ये ऊपर तक गया, ठीक है, अच्छा खासा पैसा बना के लोगों को दिया इसने। अब दोबारा से नीचे आ रहा है वीकली में, तो मतलब यहाँ पर इसका एक रजिस्टेंस एरिया है सत्रह रुपये पचास पैसे। अगर स्टॉक ऊपर भी जाता है तो सत्रह रुपये पचास पैसे के आसपास सेलर एक्टिवेट है, इस बात को समझिए। अगर आपको स्टॉक को बाय करना है तो आप इस कैंडल के हाई में बाय करोगे जो निकल के आता है अठारह रुपये साठ पैसे। ये जो भी मूव्स आपको दिख रही है ना, ये जस्ट ट्रेडिंग मूव्स है। तो दोस्तों ये जो भी मूव्स होती है ट्रेडिंग मूव्स होती है, ठीक है, आपको थोड़ा पैटर्न समझने पड़ेंगे और आपको थोड़ा प्राइस एक्शन समझना पड़ेगा। तो ये वीकली में भी बहुत वेरियस कैंडल है, मतलब वेरियस, वेरियस मोड में है। अब बात कर रहे हैं डेली में, तो दोस्तों डेली में भी देखिए दोस्तों बहुत क्लियर बताया मैंने आपको, ये बेरिश जोन में आ चुका है, ये आपका एक रजिस्टेंस एरिया है। अगर आपको बाय करना है ना तो आप बाय करोगे इसको इसके हाई, हाई के ऊपर, ठीक है, अठा उन्नीस रुपये के ऊपर। अब बोलोगे सर ये तो बहुत लेट हो जाएगा, अरे भाई लेट नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि ये पूरा एक एरिया ना, ये पूरा जोन एरिया मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, आपको तभी समझ आएगा। ये पूरा एक एरिया रजिस्टेंस एरिया है, ये मार्क कर लो, ये सब रजिस्टेंस बन चुके हैं इसके। ये स्टॉक जो भी ऊपर जाएगा इसको टच करके नीचे आ सकता है, पॉसिबल पॉसिबिलिटीज़ हाई है कि इसको टच करके नीचे आएगा, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ ट्रेडिंग करनी भी है, ठीक है, मूव्स लेनी है बाय करने की, तो, तो आप छोटे टाइम फ्रेम में देखिए इसको क्या हो रहा है। अगर मैं तीन घंटे के चार्ट में देखता हूँ दोस्तों, देखिए तीन घंटे के चार्ट में क्या हो रहा है। देखिए ये लगातार इसने रेड कैंडलें बनाई, स्टॉक नीचे की तरफ आ रहा है। अब देखिए एक हरी कैंडल के ऊपर क्लोज करा इसने, ठीक है, और लगातार हरी कैंडलें बना रहा है, ठीक है। तो हाँ, जब तक ये हरी कैंडलें बना रहा है आप इसको स्टॉक में बने रहिए, लेकिन जैसे ही दोबारा से सात मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज कर देगा, तीन घंटे के चार्ट में, दो घंटे के चार्ट में, जो भी आप टाइम फ्रेम यूज़ करते हो, मैं मुझे नहीं पता आप कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करते हो ट्रेडिंग के लिए या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए, ठीक है, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो देखिए तीन घंटे में अच्छा एक बोल सकते हो बाय अभी बन रहा है। टू घंटे में अगर देखें, दो घंटे के चार्ट में, दो घंटे के चार्ट में भी बन रहा है, वन घंटे के चार्ट में देखें, वन घंटे के चार्ट में भी बन रहा है। देखिए यहाँ पर एक बार सपोर्ट लिया इसने, ये ठीक है, ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी, ये प्राइस एक्शन होता है पूरा का पूरा। अगर ये दोबारा स्टॉक इस सात मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज कर देता है तो आप, आप सोच लेना कि इस वक्त दोबारा से नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो आप अगर आपने बाई किया, यहाँ की बाई किया है, अगर आपने, मुझे पता है बहुत लोगों ने बाई किया होगा, अगर आपने बाई किया है तो भाई देखो आपको स्टॉप लॉस में बता देता हूँ, ये कैंडल का स्टॉप लॉस आप लगा, लगा लीजिए, ये कैंडल का स्टॉप लॉस अगर ये ब्रेक होता है पंद्रह रुपये के आसपास का है तो आप अपनी पोजीशन एग्जिट कर लेना अगर आपने इसको अभी हाल फिलहाल के दिनों में बाई किया है। और अगर आप प्लानिंग कर रहे हो कि स्टॉक को मैं अभी बाय करूँ तो मेरे हिसाब से भाई अभी बाय मत करो जब तक कंफर्मेशन नहीं आता डेली चार्ट में, ठीक है। ये one hour two hour three hour तीन घंटे कुछ नहीं होता है, आपको बड़ा टाइम फ्रेम देखना पड़ेगा अगर आपको स्टॉक को होल्ड करना है तो। तो डेली चार्ट में दोस्तों देखिए ये अभी, अभी मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करने वाला है, ठीक है, अभी किया नहीं है। मैंने आपको क्या बोला था, एक बॉडी क्लोज करे, बॉडी का मतलब ये होता है, देखिए दोस्तों ऐसी कुछ बॉडी क्लोज करे, ये ऐसी कुछ, तो ये कंफर्मेशन देगा हमें कि हाँ उसको बाय करेंगे। अभी ये क्लोज नहीं करा, जब क्लोज कर देगा तब हम उसको बाय करके चल सकते हैं, स्टॉप लॉस लगा लेंगे। जैसे दोबारा से नीचे वो रिवर्स हो जाएगा मूविंग एवरेज के नीचे, तो हम वो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। ये आपको पता है स्ट्रेटजी यस बैंक में, ठीक है। तो अभी तो भाई इसमें अभी आप देखो बाय मत, बाय की सलाह बिल्कुल भी नहीं है। बाकी अगर न्यूज़ की बात करूँ, देखिए दोस्तों न्यूज़ आपको दिखा देता हूँ क्या चल रही है इसकी आज। दोस्तों देख सकते हो मनी कंट्रोल का आर्टिकल खोला हुआ है और दोस्तों तीस जनवरी का आर्टिकल है ये, और आप देख सकते हो यस बैंक के ऊपर है ये, पाँच परसेंट स्टॉक ऊपर चढ़ा था, ठीक है। और जो विशेषज्ञ निवेशकों को दूर का है, दूरी रहे बनाए रखे इस स्टॉक से, ये सलाह दी है। तो भाई अगर ये बोल रहे तो कुछ ना कुछ रीज़न होगा। अगर आप आर्टिकल ही पढ़ते हो दोस्तों साफ लिखा हुआ है कि ये स्टॉक तीन फाइव परसेंट के आसपास ऊपर गया था और इसमें और जो देखने को मिल सकता है, इसने प्रॉफिट दिया एक सौ पचास करोड़ का, जैसे मैंने आपको बतलाया था, ठीक है। और इसने जो और इसमें आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है, देखिए दोस्तों आर्टिकल में लिखा है कि ये जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने कहा है यस बैंक से दिसंबर के तिमाही के नतीजों में भले ही बैंक को प्रॉफिट हुआ हो, लेकिन Q3 के रिजल्ट ने बैंक की एसेट्स क्वालिटी पर गंभीर सवाल खड़े किए। एसेट्स क्वालिटी के ऊपर क्वेश्चन मार्क आया है, तो बहुत बैड खबर है इस स्टॉक के लिए। तो डेफिनेटली स्टॉक से आप दूरी बनाए रखें। अगर ये इतना बड़ा ब्रोकरेज हाउस आपको बोल रहा है भाई, ठीक है, आईसीआईसीआई सिक्योरिटी, इससे बड़ा ब्रोकरेज हाउस तो कोई होगा नहीं आज की डेट में इंडिया में। अगर आप इससे ज़्यादा बड़े हो तो आप देख लो भाई, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से, इनके हिसाब से भी आपको डेफिनेटली स्टॉक से दूरी बनाए रखना चाहिए, जो मैंने आपको पुराने वीडियो में बताया था, ठीक है। बाकी जिनको समझ नहीं आता है वो क्या करे, वो वो भाई सिंपल है, वो सात मूविंग एवरेज अप्लाई कर ले स्टॉक में। अगर ट्रेडिंग की और बाय करने की ज़्यादा खुजली है, जब तक वो डेली चार्ट में ऊपर क्लोज नहीं करता, बाय मत करना। बाकी आप ट्रेडिंग कर सकते हो तीन घंटे के चार्ट में, दो घंटे के चार्ट में, वन घंटे के चार्ट में, लेकिन आप एक स्टॉप लॉस अप्लाई करना पंद्रह रुपये के नीचे। जैसे स्टॉक पंद्रह रुपये के नीचे क्लोज करेगा डेली चार्ट में, आपका स्टॉप लॉस खत्म और स्टॉक की लग जाएगी लंका। उसके बाद ये फिर आपको ग्यारह रुपये के टारगेट में दिखा देगा। बहुत सारे लोग कह रहे थे सर आपका आपका ग्यारह रुपये का टारगेट कब आएगा? अबे भाई आपको मैंने अगर अठारह सत्रह सत्रह रुपये के आसपास सेल के लिए बोला है, आपका स्टॉप लॉस उन्नीस रुपये का होगा, तो उन सत्रह वैसे पंद्रह आ गई, हमारा वन टू वन का टारगेट अचीव हो गया, ठीक है। अब हम वेट करेंगे सेकंड टारगेट के लिए। तो सेकंड टारगेट के लिए वेट करने के लिए हमारा जो स्टॉप लॉस हो रहा है ट्रेल हो रहा है, तो हमारा अब stop loss cost to cost लग चुका है, बात को समझो, ठीक है। अभी स्टॉक हमारे प्राइस तक नहीं आया जो हमने ज़्यादा सेल किया था, जहाँ मैंने आपको बोला था सेल करने के स्टॉक को कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है, स्टॉक नीचे आएगा, डेफिनेटली नीचे आएगा, आया भी। तो अब सत्तर रुपये जब जाएगा तो देखना वहाँ पर क्या होता है प्राइस एक्शन, आपको प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा, इसको बोलते हैं मेन प्राइस एक्शन, ठीक है। वेट करो और सत्रह रुपये की प्राइस में देखना कि क्या होगा, वहाँ बनेगा प्राइस एक्शन, वहाँ पर आएंगे सेलर, जब वहाँ सेलर आएंगे तो इसकी लंका लगेगी वहाँ पर, और लंका लगेगी नीचे आएगा फिर दोबारा से। और इसने अगर पंद्रह रुपये तोड़ दिया फिर, फिर आराम से ग्यारह रुपये के लेवल्स भी आपको दिखा देगा, ठीक है। तो ये होता है प्राइस एक्शन, और प्राइस एक्शन के लिए वेट करना पड़ता है, प्राइस एक्शन एक मिनट में नहीं होता है, उसके लिए आपको दो या तीन दिन देना पड़ता है, ठीक है भाई। तो मेरे हिसाब से स्टॉक भाई दूर ही रहो यस बैंक से, कोई बाय करने की आवश्यकता नहीं है लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म में स्टॉक जीरो ही होने वाला है, ये लिख के ले लो आप कहीं भी, ठीक है। चलो बाय बाय।